A certain sum amounts to 5832 in two years at 8% per annum compound interest, the sum is, ठीक है, दो साल में आठ प्रतिशत का Compound interest निकालना है, तो आठ परसेंट मतलब कितना होता है सर, आठ अपन हंड्रेड, तो यहाँ से कितना होता है चार दूना आठ, चार पच्चीस सौ, तो पच्चीस रुपये का चीज़ कितना हो गया सर, सत-, पच्चीस रुपये बढ़ के कितना हो गया, सत्ताईस हो गया। फिर दूसरे साल कितना हो जाएगा सर, पच्चीस रुपये सत्ताईस हो जाएगा। क्या ध्यान से अगर देखोगे तो इसको लिख सकते हैं सर, पच्चीस इंटू पच्चीस पहले था, पच्चीस इंटू पच्चीस पहले था, अब जाके बढ़ के कितना हो गया सर, सत्ताईस इंटू सत्ताईस हो गया। ठीक है, तो क्या हम लोग ऐसा कर नहीं सकते कि ये सत्ताईस इंटू सत्ताईस बराबर फाइव एट थ्री टू है? हाँ सर हो सकता है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा sir, five eight three two, five eight three two upon twenty seven into twenty seven into twenty five into twenty five, ये आ जाएगा आपका प्रिंसिपल। कैसे आया? क्योंकि सत्ताईस इंटू सत्ताईस का वैल्यू होता है आपका फाइव एट थ्री टू, पच्चीस इंटू पच्चीस का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो सत्ताईस कितना होता है, नौ तिया सत्ताईस, नौ छः के चौवन, ठीक है, फिफ्टी फोर, नौ, नौ पाँच पैंतालीस होता है, नौ छः के छत्तीस, तो छत्तीस और कितना होता है सर, नौ आठ बहत्तर, छत्तीस से कितना हो जाएगा सर, चार तीन सात आ रहा है, तो तीन से काटेंगे तो तीन दूना छः, तीन एकम तीन, तीन छः अठारह, और सत्ताईस नौ तिया सत्ताईस, नौ दूना अठारह, उन्नीस बीस इक्कीस, नौ छः छत्तीस, तो तीन आठ चौबीस, ठीक है, तो आठ आ गया, तो पच्चीस आठ कितना होता है सर, पच्चीस चौके सौ, सौ होता है, दो सौ, दो सौ और पच्चीस कितना होता है, पाँच हज़ार इज द करेक्ट आंसर. जितना आप कैलकुलेशन फास्ट कर पाओगे उतना आपके लिए आसान है, Compound interest ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ठीक है, Compound interest में दिक्कत क्या होता है, हमें कैलकुलेशन का दिक्कत होता है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।